टेंटेटिव डेट ये है कि मई सेकेंड वीक में निकालेंगे, इलेक्शन के बाद जो है रिजल्ट आएगा। चाहे रिजल्ट को लेकर टेंशन में है, चाहे करियर को लेकर टेंशन में है, चाहे उनको विषय सिलेक्शन के लिए किसी भी फील्ड में अगर उनको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए, उसके लिए हमारा हेल्पलाइन नंबर आज से प्रारंभ हो गया है। पिछले साल की तुलना में पहले ही हम इसको डिक्लेयर कर देंगे। और रही बात चुनाव के दृष्टिगत रहते हुए भी हमने सब काम जो है समय पे पूर्ण कर लिया है, तो ये बिल्कुल गलत है कि रिजल्ट में देर हो रही है।
परीक्षाओं के बाद जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा वेट होता है वो है रिज़ल्ट, कि कब, कैसे और कितनी जल्दी आ जाए, तो उस चीज़ को लेकर बच्चे विद्यार्थी जो है वो काफ़ी उत्सुक रहते हैं। तो इस वक्त हम पहुंचे हुए हैं माध्यमिक शिक्षा मंडल और सचिव जो हैं वो हमारे साथ हैं। मैडम, क्या तैयारियां हैं रिजल्ट को लेकर?
रिजल्ट को लेके हमारी तैयारियां जो है अंतिम चरण पे है और हमारा जो जिस तरह से एग्ज़ाम लिए, एग्ज़ाम के बाद हमने वैल्यूएशन कंप्लीट कर लिया, वैल्यूएशन के बाद का जो प्रोसेस है वो भी चल रहा है और अंतिम पड़ाव पर है। हम जल्द ही रिजल्ट जो है निकालने की स्थिति में रहेंगे।
आ, कोई टेम्पटेटिव डेट, क्योंकि प्रदेश में, देश में चुनाव का माहौल भी चल रहा है, लोकसभा इलेक्शन है, तो कोई टेम्पटेटिव डेट?
टेंटेटिव डेट ये है कि मई सेकेंड वीक में निकालेंगे, इलेक्शन के बाद जो है रिजल्ट आएगा।
जी, आ, लगभग कितने लाख बच्चों ने टेंथ और ट्वेल्थ में एग्जाम्स दिए थे?
टेंथ में लगभग साढ़े तीन लाख बच्चे थे और ट्वेल्थ में लगभग ढाई लाख बच्चे ने एग्ज़ाम दिया है।
जी, तो इसके बाद फिर जो महत्वपूर्ण तैयारियों के स्वरूप में आप लोग कर रहे हैं कि बच्चों को कैसे स्ट्रेस फ्री रखा जाए, जिसके लिए नंबर भी जारी किया है, उसकी क्या कैसी व्यवस्थाएं हैं?
बिल्कुल, इस बार जैसे हमने वैल्यूएशन में भी एक नई चीज़ किया था कि इस बार डिप्टी वैल्यूअर और हेड वैल्यूअर के भी जो रोल नंबर इन्होंने चेक किया है उसकी भी हमने जानकारी लिया था, ताकि उन पर भी अगर रिवैल्यूएशन में कुछ मार्क्स में अंतर आ रहे हैं तो कार्रवाई कर सकें। इसी तरह से हेल्पलाइन इस बार हम लोग जो है रिजल्ट के पहले ही, आज से ही हमारा हेल्पलाइन प्रारंभ हो गया है, जिसमें बच्चे अगर परीक्षार्थी किसी चीज़ को लेकर टेंशन में हैं, चाहे रिजल्ट को लेकर टेंशन में हैं, चाहे करियर को लेकर टेंशन में हैं, चाहे उनको विषय सिलेक्शन के लिए किसी भी फील्ड में अगर उनको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए, उसके लिए हमारा हेल्पलाइन नंबर आज से प्रारंभ हो गया है और उस टोल फ्री नंबर पे जो है नंबर डाल डायल करके जानकारी ले सकते हैं। पालक भी ले सकते हैं, परीक्षार्थी भी ले सकते हैं।
कई बार पर ऐसा देखा जाता है कि परीक्षाएं, चूँकि नेशनल यूनिवर्सिटीज़ की हम बात कर ले तो बहुत सारी जगहों पर एंट्रेंस की तैयारियां जो है वो पूरी कर ली गई है और कहीं-कहीं पर एंट्रेंस की परीक्षाएं भी पूरी हो चुकी हैं। तो ऐसी स्थिति में इस बार जो रिज़ल्ट लेट हुआ है, अभी भी हम कह रहे हैं कि मई सेकेंड वीक में, तो इसका क्या कुछ ऑप्शन के तौर पर तैयारी?
नहीं, देखिए, रिजल्ट बिल्कुल भी लेट नहीं हुआ है। जिस तरह से हमारे एग्ज़ाम एक मार्च से प्रारंभ हुआ था और पिछले साल भी रिजल्ट जो है तेरह मई को डिक्लेयर हुआ था, तो हम इस बार तो बल्कि हमारा रिजल्ट पिछले साल की तुलना में पहले ही हम इसको डिक्लेयर कर देंगे। और रही बात चुनाव के दृष्टिगत रहते हुए भी हमने सब काम जो है समय पे पूर्ण कर लिया है, तो ये बिल्कुल गलत है कि रिजल्ट में देर हो रही है।
तो बिल्कुल रिज़ल्ट में इस बार प्रदेश में देर नहीं हो रही है, ये कहना है माध्यमिक शिक्षा मंडल की सचिव का। अब देखने वाली बात यही होगी कि जब परीक्षाओं के रिजल्ट आते हैं तो कितनों के चेहरों पर मुस्कान होती है। लोकमत के लिए स्वाति कौशिक की रिपोर्ट।